हेलो जी, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? I hope सब ठीक हैं। तो आज मैं वीडियो लेके आई हूँ एक थोड़ी सी जनरल नॉलेज की है कि बाय Astrology गर्भ में शिशु लड़का है या लड़की है। और फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको कंफर्म कर दूँ कि लड़का लड़की में बताने का मेरा ऐसा कोई मकसद नहीं है और ना किसी की भावना को ठेस पहुँचाने का कि मैं ऐसे बोलूँ कि हाँ लड़के चाहिए। अरे सबको लड़की भी चाहिए है, किसके पास लड़के हों उनको लड़की चाहिए और जिसके पास लड़की है उसको लड़का चाहिए है। ज़रूरत हर किसी को हर किसी की होती है, नीड लड़के की भी है और लड़के की, लड़की की भी है, लड़के की भी है। थोड़ा सा ये एक अंदाज़ा लग जाता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कि जैसे जैसे परिवार में बड़े बुज़ुर्ग होते हैं, जैसे हमारे परिवार में थी, हमारी दादा थी, सासू माँ थी, थोड़ा सा अंदाज़ा लग जाता है कि जो पुराने दादी अम्मा वगैरह बताते हैं कि भाई अगर जो ये लक्षण होते हैं तो ये लड़के के होते हैं, ये लड़की के लक्षण होते हैं। वैसे तो ये तो भगवान की देन है, होना वही है, ये तो सिर्फ एक तर्क के आधार पर है कि भाई कुछ मान लो आप कि ये तो एक ये बोलते हैं ना हरियाणवी भाषा में ढका डोल, कि ये तो ढका डोल है कि जब हो जाए तभी पता चलता है कि लड़का है या लड़की हो, या एक पूरे सिम्टम लड़के के होते हैं तब भी लड़की हो जाती हैं और नहीं हो तो तब कोई भी सिम्टम नहीं है तब भी लड़का हो जाता है। कई दफ़ा हमने देखा है, लेकिन कुछ आधार पे तर्क होते हैं कि उससे कुछ पता लगा पता लगाया जा सकता है कि 98% तक कि शिशु लड़का है या लड़की है। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल होता है कि भाई जैसे कोई लेडी काम कर रही है, प्रेग्नेंट लेडी, जब वो उठ के चलती है उसको आप बिना बताए नोटिस करो कि वो जब उठ रही है तो वो दायां पैर आगे की तरफ कर रही है या राइट पैर आगे की तरफ बढ़ा के चल रही है और हर बार ऐसे कर रही है, तो ये लक्षण लड़के के होते हैं। और दूसरा कि जब ड्यूरिंग प्रेगनेंसी तो लेडीज़ का रंग बिल्कुल मतलब काला होने लग जाता है और जब लड़की होती है पेट में तो लड़की तो माँ का रंग बिल्कुल साफ, बिल्कुल गोरा होने लग जाता है, बिल्कुल ठीक। और तीसरा है, और एक ज्योतिष के अकॉर्डिंग बोलते हैं कि जो ये होता है कि ये अंधेर अंधेर होता है तो अंधेर में कंसीव होता है तो लड़की का होता है और चांदन में होता है जो लड़के का होता है। और और पेट के अकॉर्डिंग भी हम बता सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जैसे पेट का आकार गोल होता है फुटबॉल की तरह और नीचे की तरफ उसका झुकाव होता है, तो ये लक्षण भी बॉयज़ का होता है। और जो जो ये बोलते हैं कि भाई जो लड़का होता है उसका कनेक्शन राइट कोख की तरफ होता है, उसका दबाव राइट कोख की तरफ दबाव होता रहता है और जो लेफ़्ट हैंड की तरफ कोख होती है वो बिल्कुल ढीली और लूज़ होती है। तो इससे भी हम अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि गर्भ में लड़का है, लड़की है। और एक लास्ट है कि जो जल्दी मोमेंट करती हैं, लड़कियाँ तेज़ होती हैं मतलब लड़कों से तो लड़कियाँ एक जगह टिक के नहीं रहती है। जो लड़की ज़्यादा मोमेंट करती है पेट में तो इसी और लड़का एक जगह रहता है, लड़का ज़्यादा मोमेंट नहीं करता पेट में तो इससे भी हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पेट में लड़का है या लड़की है। और देखो, वही बात है कि भाई हम तो उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि भाई देखो ये होता है अपने भगवान जो देता है ना, हमें वही मंजूर होता है। लेकिन ये होता है कि सबकी चाहत होती है कि हर घर में अपना सबके घर में त्यौहार होते हैं कि भाई लड़का टाइम पे जैसे तीज त्यौहार होते हैं, राखी का है, भाई भी हो, बहन भी हो, भाई दूज होता है तो जिसके घर में लड़की नहीं है तो लड़की भी को भी मिस करते हैं त्यौहार पे, और लड़का हो नहीं होता तो लड़के को भी मिस करते हैं। और हम तो उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि अब सोच बहुत अच्छी हो रखी है, लड़का हो या लड़की हो सबको एक जैसी परवरिश देते हैं और एक जैसी उनको शिक्षा देते हैं। और लड़का लड़की एक समान है और हम भी मानते हैं कि लड़का लड़की एक समान है। पर लेकिन ये हो जाता है कि भाई देखो लड़की हो गई तो एक लड़का भी होना चाहिए। और जिसके पास लड़का है, जैसे मेरे पास मतलब लड़का था मेरे पास बड़े वाला तो मैं जब मेरी दूसरी प्रेगनेंसी हुई तो मैं चाहती थी कि मुझे ना लड़की हो। लेकिन वही बात है ना कि जो भगवान ने देना है ना उसको तो जो प्रेग्नेंट लेडी होती है उसको भी नहीं पता होता कि हरियाणवी भाषा में तौर पे बोल देते हैं ना कि हर ढका डोल है, जो मांगते हैं वो कभी नहीं मिलता। हमने, हम बोलते हैं कि लड़की हो तो लड़की नहीं मिलेगी हमें। तो बस यही है दोस्तों, और मेरी वीडियो थोड़ी सी भी आपको पसंद आई है मेरी नॉलेज, तो मेरी वीडियो को लाइक कमेंट कर देना, और जो भी मेरी वीडियो पे नई विजिट है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.